हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे यूट्यूब चैनल एनर्जी बूस्टर मैं स्वागत है अगर आप कोई वीडियो पसंद आता है तो मेरे यूट्यूब चैनल एनर्जी बूस्टर को सबस्क्राइब करना ना भूले और इस वीडियो को शेयर करना भी ना भूले आज का टॉपिक UNO और इसके ओर्गानिस के ओपर है UNO का मतलब होता है United Nations Organization UNO एक बहुत ही important टॉपिक है क्योंकि हर साल हर government exam में UNO पर तीन या चार questions आते ही आते है चाहे वो SSC, CGL, UPSC को भी government exam हो तो आज का वीडियो शुरू करते है पहले हम जानेगे कि UNO आखिरकार है क्या ये कब बनाएगी थी United Nations Organization एक international organization है organization का मतलब होता है group okay United Nations Organization 24th October 1945 को बनाएगी थी जो United Nations Organization का constitution है वो पहले sign किया था 51 countries ने इंडिया ने भी इसका constitution पहले sign किया था UNO में six official languages है अब दूसरा चीज आता है और गन जाफ यानो UNO में six organs है और हर एक और गन के अपने अपने काम है जो पहला औरगन है United Nations का वो है United Nations General Assembly United Nations General Assembly बहुत ही important औरगन है UNO का United Nations General Assembly को हम Town Meeting of All World भी भोलते है जो UNO के members होते है वो United Nations General Assembly में अपने countries के problems को express करते है United Nations General Assembly में 193 members है जो दूसरा औरगन है UNO का वो है United Nations Security Council United Nations Security Council बहुत ही important औरगन UNO का है जो success UNO की है हो United Nations Security Council पर dependent है क्योंकि United Nations Security Council उन countries के खिलाफ action लेती है जो UNO के rules फालो नहीं करते है मतलब जो टर्रिजम को बढ़ावा देते है या कोई भी ऐसी चीज़ को जो humans को threat pose करती है United Nations Security Council में 15 members है 5 permanent members है और 10 non-permanal members है जो थर्ड औरगन है United Nations Organization का वो है Social and Economic Council जो UNO का काम होता है वो सिरफ यह नहीं होता के को के भी इसको बचाए बलकि उसका यह भी काम होता है कि वो Social and Economic Status उसके members को देखे जो Social and Economic Council है वो Social and Economic Status countries के देखता है मतलब Social and Economic Council देखता है क्या countries की economy के social conditions अच्छी है अगर नहीं है तो Social and Economic Council कोई action लेती है जो फूर्थ और्गन है United Nations Organization का वो है International Court of Justice International Court of Justice बहुत important और्गन यवानों का है यह एक कोट है जहां जिस तरह हमारी कांट्री इंडिया में लोगी है दूसरे मुलकों में कोट है International Court of Justice यह जो डिस्पूटस है यह उनको hear करती है सुनती है और कोई फैसला देती है उस डिस्पूट पर एक्शन के लिए International Court of Justice में around 16 judges है जिनकी तरम होती है 9 years जो फिफ्ट और गन है UNO का वो है Trusteeship Council Trusteeship Council United Nations Journal Assembly के अंडर काम करती है Trusteeship Council उन एरियास को देखती है जो जापान और जर्माइनी ने फ्री किये थे Second World War के बैद Trusteeship Council की ये ये भी फांक्शन होती है कि वो जो condition countries के होती है वो उन पर एक रिपोर्ट बना देती है और United Nations Journal Assembly को वो देती है कुछ एक्शन के लिए मतलब अगर किसी कांट्री की सोशल या एकोनामिक कांट्री ये अच्छी नहीं है तो ये एक रिपोर्ट बना देती है और United Nations Journal Assembly को बेज देती है एक्शन के लिए जो सिगिस्थवारगन है वो है सेक्टरेट जो सेक्टरेट है वो भी एक इंपोर्टन्ट आरगन है जो सेक्टरेट है उसका हेड होता है सेक्रेटरी जेनरल जो आज का सेक्रेटरी जेनरल है ये अनो का वो है अन्टोनियो गिटरस जो सेक्ट्रेट है वो UNO का बजट प्रेपियर करती है और बहुत काम भी करती है अगर कोई सेक्रेटरी जरनल भानना चाहता है UNO का तो वो एक गुड़ एडमिनस्ट्रेटर होना चाहिए वो एक गुड़ स्टेट्समेन होना चाहिए और वो रेडि होना चाहिए रिस्ट्रेटर लेने के लिए तो ये थे सेक्रेटर आरगनस्ट UNO के मुझे उमेद है कि आपको वीडियो पूरी तरह से समझ आई होगी फर्दर इंक्वाइरी के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और ये मत भूले कि और चनल को सबस्क्राइब करना ना भूले दो मिलते हैं आगले वीडियो में बाई बाई